हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर 28 मार्च यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। Avalon Tech, Maiden Forgings, UDAY SHIVAKUMAR और भी दोस्तों नए आईपीओज हैं जिनके बारे में बात करेंगे। कुछ आईपीओ आज लिस्ट हुए हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि वो हमें बताता है कि किस प्रकार का मार्केट में अभी लिस्टिंग पे आईपीओज के प्रीमियम मिल रहे हैं या फिर वो डिस्काउंट में लिस्ट हो रहे हैं, तो उसका कितना प्रभाव पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। आज इंपॉर्टेंट दिन है, अलॉटमेंट है UDAY SHIVAKUMAR INFRA का, एवलॉन का नया प्राइस प्राइस बैंड निकल के आ चुका है तो उसके बारे में बात करेंगे। ग्रे मार्केट में तो एक्शन बहुत बना हुआ है ही है, तो डेफिनेटली वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल से जुड़े हैं, चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं इस वीडियो में AVALON TECHNOLOGIES LIMITED के ऊपर। तो AVALON TECHNOLOGIES LIMITED के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन निकल के आ चुकी है, सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो रिलीज़ कर दी गई है। थर्ड ऑफ अप्रैल से सिक्स्थ ऑफ अप्रैल के बीच में ये इशू ओपन होने वाला है, जैसा आप सबको पता ही है। अगर यहाँ पे बात करें कंपनी के बारे में, तो कंपनी का काम है ई एम एस सर्विसेज देने का, यानी fully integrated electronic manufacturing services जो है वो कंपनी प्रोवाइड करती है और एंड टू एंड कैपेबिलिटीज़ है जिसमें बॉक्स बिल्ड सॉल्यूशंस भी ये प्रोवाइड करती है इंडिया के अंदर, और high value precision engineered products जो है वो कंपनी काम करती है। जो कंपनी है वो वन ऑफ द लीडर्स है, ये बात ध्यान रखिएगा इस सेगमेंट के in terms of revenue in fiscal 2022। तो अपना आप में देखिए कंपनी बढ़िया है, काफ़ी जगह कंपनी का कामकाज, इसमें कोई डाउट नहीं है। ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे जब इसका डिटेल वीडियो लाऊंगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं अब दोस्तों आईपीओ की डिटेल्स के बारे में। तो देखिए 3 से 6 अप्रैल के बीच में तो ये ओपन होने वाला है, जैसे आपको पता ही है। दो रुपये का फेस वैल्यू है और चार सौ छत्तीस रुपये का दोस्तों प्राइस बैंड जो है वो रिलीज़ कर दिया गया, यानी फोर थर्टी सिक्स रुपीज़ का आपको एक शेयर मिलने वाला है। फोर थर्टी सिक्स रुपीज़ का एक एक शेयर मिलने वाला है, तो डेफिनेटली इस प्रकार का कंपनी ने प्राइस बैंड रखा है। और अगर आगे बात करते हैं तो आपको एक लॉट के अंदर थर्टी फोर शेयर्स मिलने वाले, एट सिक्सटी फाइव करोड़ का ये पूरा इशू होने वाला है, जिसमें से तीन सौ बीस करोड़ का फ्रेश इशू और बाकी का ये ओ एफ एस रहेगा, यानी फाइव फोर्टी फाइव करोड़ का। बात करते हैं और आगे तो ये B S E N S E दोनों पर लिस्ट होगा। कंपनी की अगर और बात करते हैं तो जो अलॉटमेंट है वो बारह अप्रैल, रिफंड तेरह अप्रैल, शेयर्स क्रेडिट हो जाएंगे आपके डीमैट में सत्रह अप्रैल और अट्ठारह को इसकी लिस्टिंग जो है वो मार्केट्स में हो जाएगी। तो डेफिनेटली ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है जो निकल के आ चुकी है। आपको एक लॉट में अगर आपको एक एप्लीकेशन लगानी है, अगर एक लॉट आपको अप्लाई करना है तो आपको उसके लिए करीबन fourteen thousand eight hundred twenty four rupees pay करने पड़ेंगे। रिटेल में आप, आप मैक्सिमम थर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप एच एन आई कैटेगरी में लगाते हैं तो आपको मिनिमम फोर्टीन लॉट्स के लिए अप्लाई करना है और मैक्स सिक्सटी सेवन लॉट्स के लिए अप्लाई करना है। ये सिर्फ स्मॉल एच एन आई की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर AVALON TECHNOLOGIES में के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो निकल के आई है। जैसे मैंने कहा इसका डिटेल वीडियो जल्द आएगा चैनल पर, इसमें हम बात करेंगे कंपनी के वैल्यूएशंस के ऊपर, कैसा ये यहाँ पर कंपनी का आईपीओ है, किस लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए, उसके बारे में हम डिटेल में बात जल्द करेंगे।
अब UDAY SHIVAKUMAR INFRA के बारे में बात करें तो देखिए आज UDAY शिव, SHIVAKUMAR INFRA का अलॉटमेंट है। आज अलॉटमेंट है तो यहाँ पर डिटेल वीडियो जैसे मैंने आपको कहा था आएगा 4 बजे दोस्तों, डिटेल वीडियो चैनल पर अपलोड हो जाएगा, जिसमें हम बात करेंगे कि किस तरह से आपको अलॉटमेंट चेक करना है, बिकॉज अभी तो देखिए कुछ स्टार्ट भी नहीं हुआ है, ना ही कोई प्रोसेस स्टार्ट हुई है। तो उसमें बात करेंगे कि कितनी बजे स्टार्ट होगा और कि कौन सी वेबसाइट पर चेक करना है, कैसे चेक करना है, सब आपको चैनल पर मिल जाएगा। तो बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं ग्रे मार्केट के ऊपर। तो देखिए आज सबसे पहले तो जो लिस्टिंग हुई इसके बारे में बात करते हैं। निरमन एग्री जेनेटिक्स की दोस्तों आज लिस्टिंग हुई। लिस्टिंग अच्छी बात क्या है कि बहुत अच्छी हो गई। जी हाँ, लिस्टिंग बहुत अच्छी हो गई और इसकी संभावना काफ़ी कम थी कि लिस्टिंग अच्छी होगी, लेकिन दोस्तों लिस्टिंग आज अच्छी हो गई, जो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात थी, क्योंकि निरमन एग्री की लिस्टिंग के सा-, जो आईपीओ की ग्रे मार्केट होती है वो क्या दिखा रही थी कि 94 पे लिस्ट होगा, लेकिन कल मैंने आपको एक ही बात कही थी कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि पॉजिटिव में लिस्टिंग हो जाए, और आज एग्जैक्टली वही हुआ। 99 का इशू 102 पर लिस्ट हो गया और लोगों ने मुनाफा कमा लिया। तो अनडाउटेडली ये अपने आप में काफ़ी बढ़िया बात है कि लोग अभी मुनाफा कमा रहे हैं उन आईपीओस के अंदर भी जहां पर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया, उसके बावजूद भी आईपीओस भले बहुत बड़ी लिस्टिंग गेन तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन कम से कम नुकसान नहीं हो रहा है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी पॉजिटिव बात है। तो डेफिनेटली यहाँ पर निरमन एग्री जेनेटिक्स ने आज अच्छी खास अच्छी लिस्टिंग करके दिखाई। अब बात करते हैं ग्रे मार्केट के ऊपर। तो सबसे पहले तो देखिए बात करें AVALON TECHNOLOGIES के ऊपर, तो ग्रे मार्केट पच्चीस रुपया हो चुकी है, 5.73% के आसपास की ग्रे मार्केट है, यानी कह सकते हैं कि मुनाफा ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है बट ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा, ओपन होने वाला है थर्ड ऑफ अप्रैल से। एम ओ एस यूटिलिटी की ग्रे मार्केट भी शुरू हो चुकी है, पाँच रुपये करंट ग्रे मार्केट है, सिक्स एंड हाफ परसेंट के आसपास का आपको ग्रे मार्केट दिख रहा है। आईपीओ जो है वो ओपन होने वाला है from thirty first of March, seventy six rupees का इसका प्राइस बैंड है। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये एक एसएमई इशू है। अगला आता है दोस्तों एक्सिकॉन इवेंट्स मीडिया सॉल्यूशंस, एक नया एसएमई इशू जल्द ओपन होने वाला है, सिक्सटी फोर रुपीज़ का प्राइस बैंड है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है, ओपन होने वाला है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च से। अगला इशू दोस्तों निकल के आता है इन्फीनियम फार्माकेम। इन्फीनियम फार्माकेम की ग्रे मार्केट एक सौ, सॉरी कुछ भी नहीं है, बट एक सौ पैंतीस रुपये का इसका प्राइस बैंड है। आ, ये बात ध्यान रखिएगा, ये इशू भी ओपन होने वाला है from thirty first of March. अगला आता है सोटेक फार्मास्यूटिकल्स, इसकी ग्रे मार्केट तब भी ठीक है, आठ परसेंट के आसपास की ग्रे मार्केट है, नौ रुपये की ग्रे मार्केट है, एक सौ बीस रुपये पे ये दिखा रहा है कि लिस्ट हो सकता है, एक सौ ग्यारह का इसका प्राइस बैंड है, ओपन होने वाला है ये कल से, ये बात ध्यान रखिएगा। अगला इशू दोस्तों निकल के आता है मेडन फोर्जिंग्स का, बंद हो चुका है इशू, बट कुछ भी कोई खास इंटरेस्ट निकल के नहीं आया, एंड डेफिनेटली यहाँ पर, अ, देखना होगा कि इसकी लिस्टिंग किस प्रकार की होती है। अब UDAY SHIVAKUMAR INFRA की ग्रे मार्केट काफ़ी हद तक मैं कह सकता हूँ कि ऊपर नीचे हो रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। देखिए हुआ क्या कि आज सुबह ग्यारह रुपये तक ग्रे मार्केट चले गई थी। पहले हम लगातार क्या देख रहे थे कि दस रुपये, बारह रुपये, पंद्रह रुपये और हाल फिलहाल में अभी अट्ठारह रुपये चले गई थी।
बट अगर आप देखेंगे तो 18 से फिर 12 आ गई है, तो एक बड़ी गिरावट आपको ग्रे मार्केट में देखने को मिली है। अब इसके पीछे का कारण आपको बताता हूँ। इसके पीछे का कारण है बाजार। देखिए मार्केट्स के अंदर एक बात आप डेफिनेटली डेफिनेटली देख रहे हैं क्या हो रहा है, लगातार बाजार नीचे आ रहे हैं, लगातार मार्केट जो है वो टूटते जा रहे हैं और मुझे उसका एक कारण लगता है वो है दोस्तों मार्केट की वैल्यूएशंस। अब डेफिनेटली वैल्यूएशंस किसकी बात कर रहा हूँ, देखिए हुआ क्या था ना पिछले साल कि हमारे मार्केट्स ने बहुत आउट परफॉर्म किया, मतलब ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स को तो बहुत ज़्यादा पीछे छोड़ दिया। लेकिन हाल फिलहाल में हो क्या रहा है कि ग्लोबल इक्विटी मार्केट्स तब भी बुरा नहीं कर रहे हैं, लेकिन हमारे मार्केट्स अभी भी कुछ खास अच्छा नहीं कर पा रहे। तो मुझे लगता है कि वही जो हमारे बाज़ार के अंदर पिछले साल कम गिरावट देखने को मिली, मार्केट्स थोड़ा सा उसको एडजस्ट करने में लगा हुआ है। ये लगता ये एक और कारण हो सकता है कि देखिए मार्च एंडिंग आ रही है तो डेफिनेटली वो भी एक कारण है, बट ठीक है उसका इम्पैक्ट सब आपको जो देखने को मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा भी नहीं है। बट ये बात है कि हाँ मार्केट्स थोड़े से अभी ख़राब दिख रहे हैं, ये डेफिनेटली मैं आपको कह सकता हूँ। मार्केट्स के अंदर तेज़ी नहीं है और बाज़ार में अभी बिकवाली देखने को काफ़ी मिल रही है। अब UDAY SHIVAKUMAR INFRA की देखिए जो सब्जेक्ट टू रेट्स है वो 6000 से 2700 पहुंच गई है, तो यहाँ पर भी गिरावट आई है, बट ठीक है मुनाफा होने के चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। 35% के आसपास की ग्रे मार्केट कम नहीं होती है। देव लैबटेक वेंचर्स चार रुपये की ग्रे मार्केट है, सात पॉइंट आठ चार परसेंट की इसकी ग्रे मार्केट है, सोलह हज़ार का सब्जेक्ट टू रेट से काफ़ी बढ़िया है। लिस्टिंग दोस्तों यहाँ पर कल होने वाली है, तो देखते हैं कि देव लैबटेक की कल किस तरह की लिस्टिंग होती है। कमांड पॉलीमर्स माइनस चार रुपये ग्रे मार्केट, चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट के आसपास का नेगेटिव ग्रे मार्केट डिस्काउंट में, यानी कल अगर ये ओपन होता है तो अपने आप में इसके लिए भी काफ़ी ख़राब होगा। देखते हैं कि कल किस तरह की लिस्टिंग कमांड पॉलीमर्स की होती है। निर्मन एग्री जेनेटिक्स की आज अच्छी लिस्टिंग हो गई, which is a very positive sign. तो इस वीडियो में तो इतना ही था, होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा। लग रहा है कि देखिए मार्केट सुधर सकता है, बट यही है कि देखिए सुधरने के लिए एक्शंस उस, उस तरह के होने चाहिए। दूसरी बात यही है कि बाज़ार के अंदर आईपीओ मार्केट की बात करूँ तो स्पेशली आईपीओ मार्केट अभी बहुत ज़्यादा निराश नहीं कर रहे हैं, जैसे आज लिस्टिंग हुई तो एक पॉजिटिव संकेत भी निकल के आता है। तो इस वीडियो में तो इतना ही था। आपका क्या मानना है कमेंट में जरूर बताइएगा, और डेफिनेटली वीडियो आने वाला है बहुत ही जल्द अलॉटमेंट पे, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। Thank you friends for watching this.